इस वीडियो में हम देखेंगे यूरिट नमबर टू दे मैजिक अफ टीम वर्क का इसके वाम अप में आप जाओगे तो उसमें आपको एक लिस्ट दी गई है कॉर्परेट हारार्की की यानि कि किसी भी कॉर्परेट सेक्टर में जो स्ट्रक्चर होता है अलग-अलग उपरवाइजर फिर उसके उपर होंगे मैनेजर फिर मैनेजर के उपर जेनरल मैनेजर फिर जेनरल मैनेजर के उपर वाइस प्रेसिडेंट इस तरीके से ये हायरर्की चली जाती है तो किसी भी कंपनी को अच्छे से वर्क करने के लिए ये स्ट्रक्चर बनाना जरूरी होत पाना तो क्या होता है कि अक्सर देखा गया है कि जो भारत में लोग न के दिमागים इस जो हारारकी कंपने के अंदर जैसे कि जो शेयरहोल्डर्स है या फिर आप समझो की कोई मैनेजर है तो वह macos को अगर आप कहोगे कि जो worker हैं उनका काम करने के लिए तो वो नहीं करेंगे क्यों? क्यों कि उनके दिमाग में ये बैठ गया है कि मैं तो superior हूँ मैं क्यों workers के काम करूँ जो inferior है मुझ से मैं उसके काम क्यों करूँ तो अब हम text देखते हैं In my younger days in the US, I attended an executive seminar for Rockwell International where about 25 senior company executives had congregated for a week for strategic discussion. Seminar का मतलब तो आपको पता होगा, एक मीटिंग होती है जिसमें जो लोग है वो आते हैं और किसी specific topic के उपर बातचीत करते हैं, information exchange करते हैं एक दूसरे के साथ. Rockwell International एक manufacturing industry थी, थी यानि कि अब ये जो company है वो छोटी-छोटी अलग-अलग companyों में divide हो चुगी है. Congregated का मतलब होता है एक जगह एक अठा होना और strategic discussion का मतलब होता है किसी particular, किसी wishes, special topic के उपर discussion करना, बातचीत करना. तो यहाँ पर author ये कह रहे हैं कि जब वो युवा काल में थे अपने, तो उस वक्त वो US में रह रहे थे, और वहीं रहते दौरान एक सेमिनार हुई थी, रॉक्विल इंटरनाशनल में, तो उसको author ने attend किया था, और उस सेमिनार में 25 senior executive भी आये थे, और वो सभी एक हफ़ते के लिए, एक सब्दाह के लिए, वो सभी इकठा हुए थे, discussion करने के लिए. इन दे इवनिंग्स, वी वोड ब्रेक आउट इंटो 5 इफरेंट ग्रूप्स और 5 पिपल इच, तो उसी सेमिनार खतम होने के बाद क्या होता था, सेमिनार चला, उसके बाद शाम के समय में क्या होता था, वर्क्शॉप लगती थी, आपसे एक सवाल है, सेमिनार और वर्क्शॉप में अंतर क्या है, आप ये ज़रूर बताना, तो शाम के समय में क्या होता था, कि 25 सीनियर एग्जेकेटिव आए थे, तो उनको पाँच-पाँच की ग्रूप में बाट दिया गया था, यानि कि एक ग्रूप में पाँच मेंबर होते थे, तो जो वो ग्रूप बनाई गई थी, उसमें क्या होता था, कि उसमें से कोई एक मेंबर क्या करता था, वो सभी को उनके काम बताता था, कि उनको क्या क्या करना है, डेलिएट का मतलब यहां पे हुआ, बताना, देना, डेलिएट यानि टूगीव, तो कोई एक मेंबर उस ग्रूप में सबको बताता था, कि तुम्हें कॉफी बनानी है, तुम्हें नोट्स बनाना है, तुम चेर्मैन हो इस ग्रूप के, और तुम्हें जो बोर्ड है, वो स काम दिया जाता हो, हर दिन एक काम नहीं किया जाता था, मतलब उसको स्विच किया जाता था, आज तुमने बोर्ड साफ ही है, तो कल तुम कॉफी बनाओगे, या फिर नोट्स बनाओगे, या फिर तुम चेर्मैन होगे, इस तरीके से चलता रहता था, नोवन एवर सेट, अब यहां पर ओधर यह बता रहे हैं, कि उनमें से कभी भी किसी ने ऐसा नहीं का कि, मैंने दो दो बार कॉफी बनाई है, फिर मुझे क्यों दे रहे हो कॉफी बनाने के लिए, या फिर मैंने सारा दिन कल बोर्ड साफ किया था, अब मैं यह नहीं करूंगा, किसी ने कोई ही कम्प्लेन नहीं कि, जो भी काम दिया जाता था, उस काम को सब नहीं किया, अब जब यह सब हो रहा था, किसी ने कोई complaint नहीं की जो काम दिया गया वो काम किया तो author के दिमाग में ये बात आई कि अगर यही चीज भारत में हो रही होती तो क्या होता लोग कहते हैं कि मैं तो किसी कंपनी का सेक्रेट्री हूँ senior secretary हूँ मुझे ये क्या coffee बनाने का काम दे रहे हो मैं ये काम नहीं करूँगा या फिर तुमने उससे क्यों chairman बना दिया है मुझे chairman बनना है यानि कि क्या है कि जैसे कि हमने देखा था warm up में कि company के अंदर जो hierarchy होती है कोई vice president है फिर उसके नीचे general manager है फिर manager है फिर workers है तो ये जो hierarchy है ये automatically हमारे दिमाग में आ जाती है भारत के जो लोग हैं उनके दिमाग में एक्दम naturally आ जाती है और इस वज़े से वो superior और inferior का जो concept है वो भी उनके अंदर आ जाता है इस वज़े से क्या होता है ना कि team work जब आप कर रहे हो तो उसमें problem आ जाती है आप उसको इस प्रकार से सोच सकते हो आप खुदी सोचो आप team work कर रहे हो और उसमें आप गए और आपने कहा कि मैं तो senior हूँ मैं जो कहूँगा वही होगा और उसमें कोई आप से junior होगा तो वो ये सोचने लगए वो विचला यही सोचेगा कि अब मैं तो कुछ बोल ही नहीं सकता हूँ तो वो अपनी जो ideas है वो बताएगा ही नहीं इस वज़े से क्या होगा कि काम ठीक से हो ही नहीं पाएगा तो simple से कहने का मतलब यह है कि team work जब आप कर रहे हो तो इस तरीके का environment बना के रखना चाहिए team के अंदर कि सभी बड़ाबर हो कोई superior नहीं कोई inferior नहीं सब अपनी बात पुरी तरीके से बता पाएगे तब ही एक team अच्छे से काम कर पाएगी और जो काम होगा वो भी बहतर ढंक से हो पाएगा आप समझो कि आपको एक काम दिया क्या है यानि कि आप हो और आपके दोस्त है जिनको एक program और्गनाईस करना है decoration से लेके जितने भी programs करने हैं उसमें वो सब कुछ आपको और आपके दोस्तों को ही मिलके करना है और आपको उस group का एक leader बना दिया गया है कि आपको decide करना है कि किसको कौन सा role दिया जाए अब आप सोचो उस वक्त आपको ये ना पता हो कि किस इनसान को decoration का काम दे देना चाहिए कौन है जो अच्छे से गा सकता है या फिर कौन है जो अच्छे से host कर सकता है कौन है जो ठीक से गा नहीं सकता है आपको ये सब नहीं पता होगा तो क्या होगा गरबर हो जाएगी ना तो वही बात यहां पर कहा जा रहा है कि जब आप एक team के साथ काम करते हो ना तो ये बात जरूरी हो जाती है कि जितने भी members है उनके strength क्या है, weaknesses क्या है ये जानना जरूरी है बिना इस बात पर ध्यान दिये हुए कि वो जो member है वो मुझसे छोटा है, बड़ा है, ये सारी भावनाएं ना लाते हुए जितने भी members है उनके बारे में ये जानना जरूरी है कि वो कौन सा काम बहुत ही बहतरीन तरीके से कर सकते हैं और कहां है जो वो गलतिया कर सकते हैं Because of our background, we often don't learn how to exercise and accept leadership to lead and to follow simultaneously ओधर यहाँ पर ये कह रहे हैं कि हम जिस environment में पले बड़े हैं उसकी वज़े से क्या होता है कि हमें इस बात को सीखने का मौका ही नहीं मिल पाता है कि किस तरीके से आप एक अच्छे leader बन सकते हो किसी भी team को अच्छे से lead कर सकते हो और साथ ही साथ अगर आपका leader आपसे कुछ कहता है तो उसकी बातों को कैसे follow किया जाता है ये भी हमने ही सीख पाते ये दोनों चीज़े साथ साथ चलती है आपको एक अच्छा leader भी होना चाहिए और आपको एक अच्छा follower भी होना चाहिए ऐसा नहीं है कि आप हमेशा कहो कि मैं ही leader बनूँगा मैं instruction दूगा सबको और सबको follow करना है और जब आपकी follow करने की बारी आती है जब कोई और आपको order देता है तो आप उसके order को नहीं मानते हो तो यहाँ पर यही कहा जा रहा है कि हम अपने जो environment है उसकी वज़े से ये सीखी नहीं पाते है कि एक अच्छा leader और एक अच्छा follower और एक साथ ये गुन अपने अंदर कैसे लाए Some gravitate towards exercising leadership and others gravitate towards accepting the lead of others but in teamwork everyone needs to do both gravitate का मतलब होता है किसी और जुकाव होना यानि कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उन्हें सिर्फ उनके अंदर एक leadership की quality होती है और कुछ ऐसे होते हैं जो सिर्फ दूसरों के orders को follow करते हैं हमें ऐसा नहीं होना है किसी एक तरफ हमारा जुकाव नहीं होना चाहिए एक इनसान को एक अच्छा team player बनने के लिए दोनों चीजे दोनों quality होना जरूरी है एक leadership की और दूसरी follow करने की यहां पर writer के बता रहे हैं कि एक अच्छा team player होना इसका मतलब क्या है एक अच्छा team player होने का मतलब यह है कि आपके अंदर दूसरों के प्रती आदर की भावना होनी चाहिए अगर किसी के विचार आपसे अलग हो तो आपको उसके प्रती tolerant होना चाहिए ऐसा नहीं कि आप जगड़ा करने पर जाओ जाहिर सी बात है कि हर इंसान अलग होता है और हर एक का सोचने का तरीका अलग हो सकता है तो किसी का सोचने का नजरिया आपसे मेल ना खाता हो इसका मतलब यह नहीं है कि आप एकदम भरक जाओ ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि किसी भी चीज को देखने का अपना अपना नजरिया होता है और कौन से गुन होने चाहिए एक टीम प्लेयर में लाइड़े ने निखा है willingness to give willingness to give का मतलब clear नहीं है यहाँ पे लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं टीम वर्क की तो willingness to give का मतलब आप यह समझ सकते हो कि आप जब एक टीम के साथ काम करते हो तो आप अपना 100% देते हो तो जब आप अपना contribution देते हो तो वो contribution आपका नहीं होता है सिर्फ आपका नहीं होता है वो पुरे टीम का होता है अगर आपने टीम में रहते हुए कुछ अच्छा सा काम किया है तो वो काम सिर्फ आपका नहीं है वो पुरे टीम की उपलब दी है तो आपको इक्छुक होना चाहिए आपके अंदर इक्छा होनी चाहिए कि आप अपने contribution को अपने टीम के नाम करो ना कि आप ये सोचो की मैंने ये किया है नहीं आप ऐसा ना सोचो ये सोचो की ये जो achievement मैंने किया है ये पुरे टीम का है ना कि सिर्फ मेरा और सिको फैंसी का मतलब होता है और सिको फैंसी का मतलब होता है चापलूसी करना हां में हां मिलाना तो यहाँ पर राइटर ये कह रहे हैं कि एक अच्छा टीम प्लेयर बनने का सबसे महत्वपूर्ण जो भाग होता है वो ये है कि आपके अंदर ये शम्ता होनी चाहिए आपके अंदर ये अबिलीटी होनी चाहिए कि अगर कोई भी मतभेद हो किसी भी तरीके का कंफ्लिक्ट पैदा हो तो बिना एहंकार दिखाए हुए या फिर बिना चापलूसी किये हुए आप उसको सॉल्व कर सको उसका निवारन कर सको यही एक अच्छे टीम प्लेयर की निशानी होती है तो आपके मन में ये विचार जरूर आ रहा होगा कि बिना एहंकार शो किये हुए बिना चापलूसी किये हुए कैसे किस प्रकार से हम एक कंफ्लिक्ट को सॉल्व कर सकते हैं कैसे किया जा सकता है तो उसी के लिए राइटर ने आगे कहा है यू हाफ टू अग्री टू डिस अग्री आप जब ये लाइन सुनोगे तो आप सोच में पर जाओगी कि आखिर मतलब क्या है इसका मतलब हो क्या सकता है इसका मतलब थोड़ा सा कॉंप्लेक्स लगता है ना सुनने में तो इसको हम एक एक्जांपल से समझते हैं आप समझ लो कि आप बैठे हो और आपका एक दोस्त बैठा हुआ है और आप दोनों के बीज में डिसकॉशन हो रहा है और डिसकॉशन के बीज में आपके दोस्त ने कहा कि जो मसाला पनीर होता है वो बहुत ही टेस्टी होता है आ आप उससे अगड़ी कर दे, आप उससे सहमत हो गए कि हाँ, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, इसके बाद आपके दोस्त ने कहा कि मसाला पनीर में जब दही डाल देते हैं उसके बाद वो और भी टेस्टी हो जाता है, आपको ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी, क्य ये क्या हो गया, ये आप उससे डिसअगरी कर रहे हो, और ऐसे ही में इसी बात पर कि दही डाल के खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए, आप दोनों का जगड़ा हो गया, फिर थोड़ी देर के बाद आपको समझ में आया, कि हो सकता है कि मुझे पसंद ना हो, लेकिन मेरे पसंद नहीं है, तो ये क्या है, आप इस बात के लिए मान गए, कि आपके दोस्त की जो विचार है, वो थोड़ी अलग है, आप इस बात के लिए मान गए, आप इस बात के लिए नहीं माने हो कि हाँ, मसाला पनिर में जो दही डाल के खाना होता है न, वो अच्छा होता है, ये इस बात से आप अभी भी अगरी नहीं कर रहे हो इससे आप सहमत नहीं हो लेकिन आप इस बात से सहमत हो कि हाँ हो सकता है कि कुछ लोगों को दही डाल कर खाना पसंद हो पर मुझे पसंद नहीं है मैं इससे अगरी नहीं करता हूं यानि कि आप इस बात को accept कर रहे हो कि हर एक व्यक्ति की जो विचार है, सोच है, taste है, वो मुझसे अलग हो सकता है, जरूरी नहीं है कि मेरे जैसा ही हो, तो आप इस बात से agree कर रहे हो, दूसरे के विचार से agree नहीं कर रहे हो, आप इस बात से agree कर रहे हो कि दूसरों के विचा अलग हो सकते हैं तो तो अभी आपने क्या किया आपने आपके दोस्त और आपके बीच जो कन्फिक्ट पैदा हुई थी उसको आपने सुलजा लिया बिना एहंकार के या बिना चापलूसी किये हुए आप चापलूसी भी तो कर सकते थे ना आप अपने दोस्त को ऐसे मुझ प बोल रहा है लेकिन आपने क्या किया आपने किया agree to disagree I find that people in India tend to focus on achieving total agreement which is almost always impossible रेटर यहां यह कह रहे हैं कि उन्होंने देखा है कि जो भारतिय लोग होते हैं उनका जो main focus होता है वो होता है total agreement को प्राप्त करने का वो यह चाहते हैं कि किसी भी topic के उपर या फिर कोई भी project पे वो अगर काम कर रहे हैं तो सर्वसहमती हो यानि कि उसमें कोई भी ऐसा इंसान ना बचे या फिर कोई भी ऐसा point ना बचे जिसके उपर कोई disagree कर रहा हो लेकिन ऐसा possible नहीं है क्यों possible नहीं है क्योंकि हो सकता है कि लोगों के अलग point of view हो इसी लिए वो कहते हैं अभी आगे पढ़ोगे तो इसी लिए जो राइटर हैं वो कहते हैं कि इस बात पे जादा focus करने के बजाए कि सब सहमत हो जाए इस बात से उसके बजाए क्या करना चाहिए कि आप जिस भी चीज के उपर काम कर रहे हो उसकी शुरुआत कर दो और शुरुआत कहां से करनी है उन points के उपर शुरुआत करनी है जिसके उपर agreement बन चुका है जिसके उ दीरे जो भी points हैं जहां पर असहमती बनी हुई है तो उसको दीरे-दीरे करके आगे चलके सुलजाया जा सकता है इससे क्या होगा कि काम जो होगा वो रुकेगा भी नहीं और धीरे-धीरे discussion करते हुए जो भी problems है जहां भी disagreement है उसको सुलजाया जा सकता है वरना क्या होगा सब को मानाने के चकर में जो काम होगा वो रुका का रुका ही रह जाएगा ना शुरुवात होगी और ना ही जो disagreement हुई है वो solve हो पाएगी तो इसी चीज़ को आगे writer कहते हैं So before work begins, people want everyone to agree on everything. Instead, they should say, okay, this is what we agree on. So let's start working on this. What we don't agree on, we will resolve as we go along. तो जैसे ही किसी भी काम की शुरुवात होती है, उससे पहले ही लोग क्या चाते हैं कि जितने भी members उस काम में involved हैं, वो जितनी भी चीज़े उस काम में हैं, उन सभी के उपर agree हो जाए, सहमत हो जाए. इसके बजाए क्या करना चाहिए, उन्हें कहना चाहिए कि okay, कोई बात नहीं है, हम जिस भी चीज़ के उपर agree हुए हैं, जिसके उपर हमारी सहमती बन चुकी है, उससे हम अपना काम की शुरुवात करते हैं, और जैसे जैसे हम आगे काम में बढ़ेंगे, आगे हमारा काम बढ़ेगा, तो जो भी part, जो भी ऐसे points हैं, ऐसे भाग हैं, जिसके दिरे दिरे आगे बढ़ते हुए, काम को आगे बढ़ाते हुए हम सुल्जा लेंगे, for things to move forward, it's important to work on the agreed upon aspects and not get bogged down in the areas of disagreement, bogged down का मतलब होता है, किसी जगह पे अटक जाना, रुख जाना, तो वही बाद जो मैंने आपसे पहले कही थी, कि अगर आप चाहते हो, कि चीजे रुखे ना, आगे बढ़ती जाए, तो इसके लिए सबसे जादा important ये है, कि किसी भी काम की शुरुआत, उन aspects के उपर करनी चाहिए, उन भागों के उपर करनी चाहिए, जिसके उपर agreement बन च चाहिए, ये अनदर स्निक, डाट किल्स टीमवर्क इस पिपल्स पॉलिटिकल एजएंडास, अचाह आपने कही बार सुना होगा ना ये टर्म, कि ये लोग पॉलिटिक्स खेल रहे हैं, कहीं पे भी स्कूल में अगर आप हो, अगर टीम में काम कर रहे हो, तो आपने अक्सर यह सुनाओगा किसी न किसी ने ज़रूर कहा होगा या फिर आप नहीं कहा होगा कि ये लोग politics खेल रहे हैं इसका मतलब क्या है politics खेल रहे हैं मतलब कि वो सामनी दिखा कुछ हो रहे हैं लेकिन उनका मन ही मन कोई न कोई और को मार सकता है और वो है लोगों की political agendas लोग कहते कुछ और हैं करते कुछ और हैं लेकिन teamwork में इसकी कोई भी जगह नहीं है अगर कोई ऐसा कर रहा है तो उससे पूरे team को नुकसान होगा You have got to be open, clear and honest to be a good team player आपको अपने विचार खुले तोर पे रखने चाहिए बिलकुल साफ साफ और पूरी इमानदारी के साथ आपको honest होना पड़ेगा अपने team member के साथ तभी आप एक अच्छे team player बन पाओगे और team के साथ अच्छे से काम कर पाओगे Most people have a hidden agenda, they say something but mean the exact opposite, I call it spirit level consciousness अक्सर क्या होता है न कि लोगों के अंदर एक hidden agenda होता है, वो कहते कुछ और है लेकिन उसका मतलब उनके लिए कुछ औरी होता है, अलग होता है, एकदम opposite होता है और इसी चीज़ को writer कहते है, spirit level consciousness, यानि कि dual personality, दोरी वैक्तित्व To say and mean the same thing is a very critical part of a good work ethic हर चीज़ की अपनी एक नैतिकता होती है, इथिक का मतलब होता है नैतिकता होती है तो काम की भी एक नैतिकता है, और वो ये है कि आप जो कह रहे हों, वही आपका इरादा भी है, वही आपके मन में भी चल रहा है For example, आप ऐसे समझ सकते हो, कि आप एक टीम के साथ काम कर रहे हो, आप से पूछा गया कि आपको एक काम सौपा गया है, ये आप कितने दिन में करके दे दोगे आपने कहा की मैं तो दो दिन में करके दे दूगा, लेकिन आपका ऐसा इरादा नहीं है आपका ऐसा इरादा है ही नहीं, आप सोच रहे हों कि एक हफ़ते दो हफ़़़े बाद भी करके दे तो कोई फरक नहीं परता है इसका मतलब क्या है कि आप जो कह रहे हो और जो आपका इरादा है उसमें अंतर है और ऐसा नहीं होना चाहिए इससे आपके टीम को नुकसान होगा और वर्क इतिक जो होता है उसके खिलाफ है आप जो कह रहे हो आपका जो भी इरादा है वो आप सामने खुल के कहो अगर आप चाहते हो कि दो हफ़ते बाद ही आप करके दो काम तो आप सामने ही कह दो ऐसा नहीं है कि आपने कह दिया कि दो दिन में लेकिन आपके मन में चल रहा है कि नहीं मैं एक दम धीरे धीरे करके दूँगा कोई फर्क नहीं परता है काम लेट भी हो तो कोई बात नहीं है तो ऐसा नहीं करना चाहिए जो भी इरादा हो वो सामने खुल के बता देना चाहिए मैंने तो आपको बस एक एक एक्जामपल दिया ऐसे ही बहुत सारे hidden agendas होते हैं जब आप team work के team के साथ काम करते हो तो अलग-अलग लोग होते हैं उसकी वज़ज़ से जो होता है टीम ठीक से काम नहीं कर पाता है बहुत जो बड़ी-बड़ी कंपनिया होती है उसमें भी problem create हो जाता है इसलिए ज़रूरी होता है कि आप एक अच्छा work इधिक बना के रखो और जो कह रहे हो उससे अलग आपका इरादा नहीं होना चाहिए